जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं बबीता। CHHATTISGARH DARSHAN देखैया हमार जम्मो दर्शक मन के स्वागत हवे। संगवारी हो, आज राष्ट्रीय मिर्गी दिवस हरे, जौला भारत में हर बछर 17 नवंबर के मनाथन। मिर्गी दिवस हा एक ठर राष्ट्रीय स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम हरे, जेखर उद्देश्य मिर्गी के स्थिति, रोग ले प्रभावित व्यक्ति, परिवार और समुदाय मन ला एखर प्रभाव के बारे में जागरूक करना हरे। आज के दिन विभिन्न सरकारी और निजी संगठन मन हा एक संघरा मिलके मिर्गी के बारे में जागरूकता फैलाथे और एखर बारे में फैले भ्रांति मन ला घलोक दूर करे पर कार्यक्रम, कार्यशाला और जागरूकता कार्यक्रम आयोजित करथे। राष्ट्रीय मिर्गी दिवस के महत्व मिर्गी ह एक न्यूरोलॉजिकल स्थिति हरे, जेनमा मस्तिष्क ह अनियमित गतिविधि होथे। मिर्गी हा सबो उम्र, जाति और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के पुरुष और महिला मन ला प्रभावित करथे। तो संगवारी हो, राष्ट्रीय मिर्गी दिवस में हम सबो ला मिर्गी के प्रति जागरूक रहना है और अपन तीर तिखार में घलोक एखर बारे में जागरूकता ला बढ़ाना है। यही संकल्प लेवत हुए छत्तीसगढ़ दर्शन के आज के अंक में देखबो। जशपुर में भगवान बिरसा मुंडा के 150वीं जयंती में माटी के वीर पदयात्रा के होइस आयोजन। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया हा युवा मन के संग पदयात्रा में होइन शामिल। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हा तिरासीवा इंडियन रोड कांग्रेस के अधिवेशन में होइन शामिल। छत्तीसगढ़ में सड़क के विकास कारज बर बीस हजार करोड़ रुपया के कारज मन के दिन मंजूरी। डाक विभाग के इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक हा पेंशन भोगी मन बर शुरू करिन डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र बनाए के विशेष अभियान। जांजगीर चांपा जिला के किसान मन में फसल परिवर्तन के रुझान हा बढ़िन। रावाभाठा गांव के किसान मन गन्ना के खेती ले करत हे बढ़िया फायदा। अब आकांक्षी जिला कोरबा में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत कुम्हार मन ला देगी से प्रशिक्षण, व्यवसाय बढ़ाए बर टूल किट के संगे में ही एक लाख रुपया के लोन घलोक देवत हे। क्रांति के नायक भगवान बिरसा मुंडा के 150वीं जन्म जयंती में माटी के वीर पदयात्रा के आयोजन ला जशपुर में आयोजित करे रहिन, जौन में छत्तीसगढ़ ले मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के संगे में ही और कई झन गणमान्य लोगन मन हा ये पदयात्रा में शामिल हुई हैं। मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री हा वैया 15 नवंबर के भगवान बिरसा मुंडा के जयंती में लोगन मन ला अपन शुभकामना घलोक दिन है। जशपुर में उलगुलान क्रांति के नायक भगवान बिरसा मुंडा के 150वीं जन्म जयंती में माटी के वीर पदयात्रा के आयोजन करे गे रहे, जौन में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के संगे में ही और कई झन गणमान्य लोगन मन है में शामिल रहे। ए बेरा में लगभग 10,000 युवा मन हा पदयात्रा में अपन भागीदारी दीन है।
केतना महान है रे, केतना
केंद्रीय मंत्री मंडाविया ह छत्तीसगढ़ सरकार के कारज के सराहना करत हुए जशपुर इलाका में भारत सरकार कोति ले खेल स्टेडियम बनाए के तको घोषणा करिन हे।
इस यात्रा में मैंने युवाओं का उत्साह देखा, युवाओं का थनथनाहट देखा, उससे मेरा विश्वास बढ़ा है। मोदी जी के नेतृत्व में देश बदल रहा है, देश आगे बढ़ रहा है, नया भारत का निर्माण हो रहा है। और जब देश आजादी का शताब्दी दिवस मनाता हो तब यानी कि 2047 में देश विकसित भारत बन के रहेगा और उसमें युवाओं की महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी।
ए बेरा म मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह भगवान बिरसा मुंडा के सुरता करत हुए कहिन कि ओकर सरकार के पहली प्राथमिकता आदिवासी समुदाय के हित के संरक्षण करना हरय।
आज मैं भारत के वॉलंटियर्स जो जशपुर क्षेत्र के डेढ़ सौ कॉलेज के जो विद्यार्थी हैं वो मैं भारत के वॉलंटियर्स हैं, उन्होंने सात किलोमीटर की पदयात्रा आयोजित की थी, जिसमें पूरे जिले भर के और बाहर से भी लोग यहाँ पर शामिल हुए और अपेक्षा से ज़्यादा ये पदयात्रा सफल रहा। और हम लोग का सौभाग्य कि हमारे भारत सरकार के खेल और श्रम मंत्री श्री मनसुख भाई मांडविया इसमें शामिल हुए। हमारे छत्तीसगढ़ सरकार के डिप्टी सीएम से लेकर और भी मंत्री, सांसद, विधायक सभी लोग, हमारे पार्टी के वरिष्ठ लोग भी सब युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए शामिल हुए।
मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री ह जन समुदाय ला 15 नवंबर के पड़ैया भगवान बिरसा मुंडा के जयंती के शुभकामना घलोक दिन है। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ह छत्तीसगढ़ के सड़क मन ला अउ मजबूत बनाए बर बीस हजार करोड़ रुपया के कारज मन के मंजूरी दिन हे। जौन मा चार राष्ट्रीय राजमार्ग मन मा फोरलेन बर डीपीआर के स्वीकृति ह घलोक एमा शामिल हवे। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ह छत्तीसगढ़ के सड़क मन ला मजबूत बनाए बर बीस हजार करोड़ रुपया के कारज के मंजूरी दिन हे, जेमा चार राष्ट्रीय राजमार्ग म फोरलेन बर डीपीआर के स्वीकृति मिले हे। श्री गडकरी ह धमतरी ले जगदलपुर, रायपुर ले बलौदाबाजार, सारंगढ़, कटघोरा ले अंबिकापुर और बिलासपुर ले अकलतरा, रायगढ़ ले ओडिशा सीमा तक के राष्ट्रीय राजमार्ग मन म फोरलेन करे बर राशि स्वीकृत करे के घोषणा करीन हे। और छत्तीसगढ़ में कई ठन सिंगल लेन और टू लेन सड़क मन के निर्माण बर घलोक राशि मंजूर करीन हे। श्री गडकरी ह रायपुर में सरोना उद्योग भवन, तेलीबांधा और धनेली जंक्शन में फ्लाईओवर निर्माण करे बर घलोक राशि स्वीकृत करे के घोषणा करीन और अधिकारी मन ला निर्देशित करीन है कि गुणवत्ता ले कोनो समझौता झन कराए। श्री गडकरी ह राजधानी रायपुर में आयोजित तिरासीवां इंडियन रोड कांग्रेस के अधिवेशन के उद्घाटन मौका में कहिन है कि प्रधानमंत्री के मिशन हरे कि हमन ला हिंदुस्तान ला पाँच ट्रिलियन के इकोनॉमी बनाना है, आत्मनिर्भर भारत बनाना है। एकर बर हमन ला इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर में प्रगति करना होही। एकर बर यातायात के हमन ला बेहतर बनाना है, ये क्षेत्र में हमन ला रोजगार निर्मित करना है और गरीबी ला दूर करना है।
सरोना चौक, उद्योग भवन चौक, तेलीगंधा चौक और धनेली जंक्शन, ये चारों जगह पर फ्लाईओवर मंजूर करने की घोषणा करता हूं। और वन टाइम इम्प्रूवमेंट में पौंडी, पंडरिया, तख्तपुर, मुंगेली और अंबिकापुर, इनको मैं वन टाइम डेवलपमेंट में भी इस काम को मंजूरी देता हूं। और 900 करोड़ सीआरएफ में भी मंजूरी दे रहा हूं। टोटल 20,000 करोड़ रुपए के ये काम, इसकी मंजूरी प्रदान कर रहा हूं।
मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह अधिवेशन के उद्घाटन कार्यक्रम के अध्यक्षता करिन और आए सगमल्ला कार्यक्रम में भारतीय सड़क कांग्रेस के स्मारिका के घलोक विमोचन करिन हे। केंद्र सरकार कोती ले अबले पेंशन भोगी बुजुर्ग मन ला डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र दे के सुविधा दे जाथे। दुर्ग संभाग के सबो डाकघर मन में ये सुविधा ह शुरू हो गए है। डाकघर पेंशन खाता धारक मन ला ये सुविधा ह मुफ्त में और दूसर पेंशन खाता धारक मन बर शुल्क घलोक निर्धारित करे गे हे। पेंशन भोगी बुजुर्ग मन ह अब एक ही क्लिक में घर बैठे ही जीवन प्रमाण पत्र बनवा सकी। डाक विभाग के India post payment bank IPPB कोती ले पेंशन भोगी मन बर डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र पर विशेष अभियान शुरू करिन हे। दुर्ग जिला के प्रधान डाकघर में स्थापित जीवन प्रमाण पत्र केंद्र ऊपर घलोक ये सुविधा दे गे हे। दुर्ग संभाग के प्रवर अधीक्षक बी एल जांगड़े ह दूरदर्शन समाचार ले बताइन हे कि विभाग ह दिसंबर ले पहली जीवन प्रमाण पत्र के सत्यापन करही और एकर बर 30 नवंबर तक पेंशन भोगी मन बर अभियान चलाही।
देखिए, प्रतिवर्ष पेंशनर लोगों को 1 नवंबर से 30 नवंबर के बीच में एक जीवन प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता होती है, तभी वो पेंशन आगे बढ़ता है। इसी को दृष्टिगत रखते हुए भारतीय डाक विभाग के जितने भी डाकघर हैं, सभी डाकघरों के द्वारा ये सेवा, डीएलसी की सेवा दी जा रही है। इसका शुल्क 70 रुपया प्रति व्यक्ति है। सबसे बड़ी बात यह है कि पोस्ट ऑफिस में आप घर पहुंच सेवा का भी लाभ उठा सकते हैं। पोस्ट इन्फो ऐप है, उसमें जाइए, अपना <clears throat> डिटेल्स रजिस्टर्ड करिए, हम आपके घर में जा कर के आपको डीएलसी बना करके देंगे।
ये सुविधा ला दुर्ग संभाग के सबो डाकघर मन में शुरू करे गे हे। दुर्ग के प्रधान डाकघर में रोजे 30 ले 35 बुजुर्ग मन ह प्रमाण पत्र बनवावत हे और केंद्र सरकार के शुरू करे गे ये मुहिम के बड़ सराहना करिन हे और एला सुविधाजनक बताइन हे।
डाकघर में सुविधा है सर, देखिए अभी चालू किए हैं, अब पहले ये तो हमारे को जानकारी नहीं थी, जैसे जानकारी हुई तो हम लोग भी डाकघर में आए हैं जीवन प्रमाण पत्र बनाने के लिए। और यहाँ पता चला कि ज़्यादा एज वाले जो माने पोस्ट ऑफिस तक नहीं पहुँच सकते तो उनके लिए घर सेवा भी चालू करती है। इस तरह से गवर्नमेंट ने ये सीनियर सिटीजन के लिए ये सुविधाएं चालू की।
तो आप मन ला बता दें कि डाकघर पेंशन खाता धारक मन ला एकर लाभ ह मुफ्त म उठाही और दूसर पेंशन खाता धारक मन बर सत्तर रुपया के शुल्क निर्धारित घलोक करे गे हे। ए दिन अभी जांजगीर चांपा जिला के किसान मन ह धान के जगह म गन्ना के खेती म ज्यादा मन लगावत हे। अब किसान मन के रुझान ह गन्ना के खेती कोति बदलत हे। गन्ना के खेती के किसान मन ला आर्थिक स्थिति सुधरे के संगे म ही गन्ना के खेती के बेहतर परिणाम किसान मन ला मिलत हवे। जांजगीर चांपा जिला के किसान मन ह फसल परिवर्तन कोति ओकर मन के रुझान ह बढ़त हे। जिला मुख्यालय ले करीब 22 किलोमीटर के दूरिहा म नवागढ़ ब्लॉक के रामा म अभी तक ले छह गांव मन म गन्ना के खेती करे जाथे, जेकर से किसान मन ह भरपूर आमदनी कमावत हे। एकर चलत कई ठन नवा छोटे और बड़े किसान मन ह घलोक अब गन्ना के खेती म अपन मन लगावत हे। किसान मन ह बताइन हे कि बेहतर आमदनी होए ले ओकर मन के आर्थिक स्थिति म घलोक सुधार होए हे।
जैसे अभी हमार फसल कटथे कई दवा, अभी नवंबर के माह है और ये मा फिर हमन सरसों लगाथन। सरसों लगभग हमन ला दो से तीन महीने लगथे। ओकर बाद फिर मार्च अप्रैल में फिर गन्ना लगाथन। तेकर फिर वही लगभग सात आठ महीना के फसल है और धान से अच्छा है फसल हमन के और एक बैग अच्छा से मिलथे एमा पैसा बढ़िया से और बाजार भाव में बेचथन बढ़िया से, प्रति व्यापारी मन आथे नग के हिसाब से देथन। और यहीं जांजगीर में समझन, जांजगीर से बीस बाईस किलोमीटर अपन गांव है नगर पंचायत नवागढ़ कटौद है, ऐसे तैसे करके पचास साठ एकड़ में लगाथन चार पांच गांव करके। और बाहर बाहर रायपुर, दुर्ग, भिलाई, कोरबा, अंबिकापुर से भी आते लेवाल और अच्छा खासा भी हमन सब गन्ना बेचा जाथे।
ग्रामीण मन के मुताबिक पहली धान के खेती म बढ़िया आमदनी नहीं होवत रहिस और गन्ना खरीद के मला दूसर जिला कोति रुख करे बर पड़त रहिस। किसान मन ह बेहतर आमदनी के आस म गन्ना लगाए हे, जेकर बेहतर परिणाम ओमन ला मिलत हे। किसान मन के कहना हवे कि धान के अपेक्षा गन्ना के खेती म ज्यादा मुनाफा होए ले क्षेत्र के दूसर किसान मन ह घलोक इही कोति जुड़त हवे। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत कोरबा जिला के कुम्हार मन ला अत्याधुनिक प्रशिक्षण के संगे ही व्यवसाय ला आगू बढ़ाए बर लोन के सुविधा देवत हे। ये प्रशिक्षण के माध्यम ले महिला मन ला आत्मनिर्भर बनावत हे और विकसित भारत के सपना ला तको साकार करत हे। आकांक्षी जिला कोरबा में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत लाइवलीहुड कॉलेज में पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत कुम्हार मन ला अत्याधुनिक प्रशिक्षण दे जाथे। पाँच दिन तक ले चलने वाला ये विशेष प्रशिक्षण के बाद हितग्राही मन ला पंद्रह हजार रुपया के टूल किट के संगे ही व्यवसाय ला आगू बढ़ाए बर एक लाख रुपया के लोन घलोक के सुविधा दे हे। लाइवलीहुड कॉलेज के प्राचार्य अरुणेंद्र मिश्रा ह ये योजना के क्रियान्वयन के संबंध में जानकारी दीन हे।
पीएम विश्वकर्मा योजना अंतर्गत कुम्हार व्यवसाय में लगे हुए हितग्राहियों को आइडेंटिफाई करने के पश्चात उन्हें पाँच दिवसीय प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। इस प्रशिक्षण में उन्हें पैसों के लेन देन संबंधी समस्त जानकारी, जिसमें डिजिटल लेन देन भी शामिल है, साथ ही पीएम विश्वकर्मा योजना के बारे में सामान्य जानकारी एवं वर्तमान में जो सामान्य चाक की जगह इलेक्ट्रिक चाक का जो उपयोग करके वो अपने प्रोडक्शन को कैसे इन्हांस कर सकते हैं, इसके संबंध में पाँच दिवसीय प्रशिक्षण दिया जा रहा है सर्टिफाइड प्रशिक्षक के द्वारा। साथ ही चूँकि हितग्राही अपना व्यवसाय छोड़ करके यहाँ आरपीएल सर्टिफिकेशन के लिए आ रहे हैं, इसलिए हितग्राहियों को फोर थाउजेंड रुपीज़ के स्टाइपेंड भी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रदाय किया जाएगा और साथ ही पंद्रह हज़ार का टूल किट भी प्रदाय किया जाएगा, जिससे ये अपने व्यवसाय को और आगे बढ़ा सकें। व्यवसाय को अधिक अपग्रेड करने के लिए एक लाख रुपए का शासन के द्वारा लोन भी प्रदाय किया जाएगा।
इलेक्ट्रॉनिक चौक में आकर्षक माटी के दिया, दीपदान, गुलदस्ता और गमला बनाए बर सीखत ये महिला मन ह सरकार के ये योजना के सराहना करिन और महिला मन ह ये महत्वाकांक्षी योजना ले मिलइया टूल किट और लोन ले अपन व्यवसाय ला आगू बढ़ा के आत्मनिर्भर बने के गोठ कहिन हे।
हम लोग यहाँ सीखे आए हैं और इलेक्ट्रॉनिक चाक में बना रहे हैं, हर चीज के कला है हाथ में तो बना रहे हैं सबको।
कुम्हार मन ला दे जात ये प्रशिक्षण कार्यक्रम के बाद महिला मन ह आत्मनिर्भर भारत के सपना ला साकार करके आत्मविश्वास नजर आवत हे उखर मन मा। त संगवारी हो और मिलबो इही द्वार के इही बेरा मा एक ठन नवा अंक लेके। बबीता मार्कंडे ला दो विदा, जय जोहार।